ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। क्या आपकी भी कोई ऐसी वस्तु है, कोई ऐसी चीज़ है जो आपकी खो गई है और मिल नहीं रही है? चाहे तो आपकी घर में खोई हो या घर से बाहर कहीं पर खोई है और वो मिल नहीं रही है, आपने बहुत खोजा, तो पूज्य पंडित जी ने अपनी एक कथा में बताया है, वही उपाय आपके साथ यहाँ मैं बताने वाला हूँ। बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, कॉपी लीजिए, पेन लीजिए और नोट करते हुए चलिएगा। देखिए सबसे पहले करना क्या है, बहुत ही छोटी सी वीडियो है तो वीडियो को स्किप मत किया करिए। देखिए यहाँ पर लेना है आपको चार मुखी रुद्राक्ष, नोट करते हुए चलिएगा। लेना क्या है, चार मुखी रुद्राक्ष लेना है, ठीक है। पहचान क्या है, देखिए एक दो तीन और ये चार, ठीक है। कलर चेंज कर लेता हूं ताकि आपको आसानी हो। कितनी है, एक दो तीन और ये चार। यही है चार मुखी रुद्राक्ष की पहचान। आपको लेना है चार मुखी रुद्राक्ष, ठीक है। अब इस रुद्राक्ष को करना क्या है, देखो चार मुखी रुद्राक्ष लेने के बाद आपको लेना है चावल, ठीक है, चावल ले लेना है। अब कौन सा चावल लेना है, आपको कच्चा चावल लेना है, अक्षत लेना है, समझ लीजिए जो चावल टूटा हुआ ना हो उसको एक छोटी सी कटोरी में आप रख लें, ठीक है। उस चावल को छोटी सी कटोरी में रख लें और उस कटोरी के ऊपर आप इस तरीके से चार मुखी जो रुद्राक्ष है उस रुद्राक्ष को रख दें, ठीक है। अब आपके दिमाग में होगा कि हमको इसको रखना कहाँ है, ध्यान से सुनिएगा। अब आपके घर का, ध्यान से सुनिएगा, जो भी आपके घर का केंद्र बिंदु है, ठीक है। अब आपको नहीं पता केंद्र बिंदु कहाँ है तो अपने घर में किसी से पूछ लें, किसी पंडित से पूछ लें या फिर अपने घर का नक्शा देख लें। जो भी आपके घर का केंद्र बिंदु हो, यानी कि जो सेंट्रल पॉइंट हो, वहां पर आप इस अक्षत की कटोरी को रख दें जिस पर आपने रुद्राक्ष को रखा है। और उस कटोरी को रखते वक्त ओम ह्रीं नमः, एक बार और सुनिएगा, ओम ह्रीं नमः, इस मंत्र का जाप करके आपको उस कटोरी को रख देना है। आपको ध्यान रखना चाहिए दो से तीन रात्रि वो वहां पर कटोरी आप रख करके छोड़ दें। यकीन मानिए कि जो भी वस्तु, जो भी चीज आपकी खोई हुई है वो आपकी निश्चित तौर पर मिल जाएगी। अब एक सवाल आपके दिमाग में और होगा, वो ये सवाल है कि इस उपाय को हम किस दिन करें। देखिए इस उपाय को करने के लिए पंडित जी ने कोई भी दिन नहीं बताया है, तो आप कोई से भी दिन, जो भी दिन आपको अच्छा लगता हो, आपके मन को जो संतुष्टि मिलती हो जिस दिन करने से, आप उस दिन कर सकते हैं। किस समय करना है आपकी इच्छा, किस समय आप करना चाहें उस समय कर दें, उसकी, उसकी भी कोई दिक्कत नहीं है। बस ध्यान ये रखिएगा उस कटोरी को दो से तीन रात्रि उस सेंट्रल पॉइंट जो आपके घर का केंद्र बिंदु है वहां पर छोड़ना है। ओम ह्रीं नमः का जाप करते हुए उस कटोरी को वहां पर रखना है और जो भी वस्तु आपकी खोई है उसको भी मन में ध्यान में रखते हुए उस कटोरी को वहां पर रख दीजिएगा। निश्चित तौर पर यकीन मानिए कि आपका जो भी सामान खोया हुआ है वो एक से दो दिन के अंदर हर हाल में आपको मिल जाएगा। तो आप अगर आप मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, ताकि ऐसी और सारी वीडियोस आपको देखने को मिल सकें। और आपको अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को भी लाइक ज़रूर किया करिए। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। कोई भी दिक्कत है, कुछ भी आपको पूछना है तो नीचे comment बॉक्स में पूछ सकते हैं।